नमस्कार दोस्तों, JRB solution में एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको नोबेल पुरस्कार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। दोस्तों, यदि इसी सीरीज की आपको आगे भी वीडियो चाहिए तो दोस्तों पूरा वीडियो देखना और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा है। तो दोस्तों चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, चिकित्सा शिक्षा हेतु आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है पीएम नरेंद्र मोदी जी को किया गया है। अब इनके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आईजी नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है इन्हें। संस्था के मुताबिक इन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी के जरिए दुनिया को सीख देने की वैज्ञानिकों के अलावा राजनेता भी लोगों के जीवन को बचाने के लिए अहम भूमिका निभा सकते हैं, इसलिए इन्हें सम्मानित किया जा रहा है। अब दोस्तों इससे पहले किसको किया गया? तो इससे पहले 1998 में यानी उन्नीस सौ अंठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी जी को इस प-, इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। क्यों? तो उन्होंने परमाणु परीक्षण के बाद शांति की वकालत करने के लिए संयुक्त रूप से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के साथ आईजी नोबेल शांति पुरस्कार जीता था। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों 2020 का शांति नोबेल पुरस्कार किसे मिलेगा? तो वो मिलेगा डोनाल्ड ट्रंप को, अमेरिका के राष्ट्रपति। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स चेंजर अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा विकास खन्ना को।
तो दोस्तों ये पुरस्कार इन्हें क्यों दिया जा रहा है? तो क्योंकि इन्होंने लाखों लोगों को घर बैठकर खाना खिलाया है। कब? कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान। और फीड फीड इंडिया के माध्यम से इन्होंने खाना खिलाया है। और यह ये पहले इकलौते भारतीय हैं जिनका नाम इस अवार्ड के लिए नामित हुआ है। तो दोस्तों इन्होंने न्यूयॉर्क में बैठकर एक काम किया है, इसलिए इन्हें सफलतापूर्वक अभी।
अब दोस्तों इस अवार्ड के बारे में जान लेते हैं, इसकी शुरुआत कब हुई और किस कौन देता है। तो दोस्तों गैर अमेरिका में गैर ला, लाभकारी संगठन एशिया सोसाइटी द्वारा 2014 में एशिया के भविष्य के लिए सकारात्मक योगदान देने वाले सच्चे नेताओं पहचान करने और उन्हें सम्मानित करने के लिए एशियन गेम चेंजर अवार्ड की शुरुआत की गई थी। याद रखना दोस्तों। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया जा रहा है? तो दोस्तों ये है sir David Attenborough, sir David Attenborough ji को दिया जा रहा है। क्यों? तो दोस्तों इसके बारे में जान लेते हैं। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार भारत की पूर्व प्रधानमंत्री थी ना जो इंदिरा गांधी, इनकी याद में दिया जाता है। और यह इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट की ओर से 1986 से इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार हर साल विश्व के दोस्तों, यह अवार्ड विश्व के ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिसने समाज सेवा, नस्तीकरण, विकास के कार्य में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो और इस पुरस्कार के साथ 24 लाख रुपए की नकद राशि दी जाती है। और दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। याद रखना इस क्वेश्चन को, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है, टेडन साहित्य शांति पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा मार्गरेट एटवुड को। तो याद रखना दोस्तों, अब इनके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यह अवार्ड शांति पुरस्कार सामाजिक न्याय और वैश्विक समझ को बढ़ावा देने के लिए साहित्य की शक्ति को चिन्हित करने के लिए दिया जाता है। Richard C Holbrooke distinctive achievement award का नाम दिवंगत अमेरिका राजनयिक राजनयिक के नाम पर रखा गया, जिन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे के वेनेशियाई शांति समझौते की अगुवाई की थी। दोस्तों मार्टिन एटवुड कविता, कथा, गैर काल्पनिक निबंध और हास्य पुस्तकों की विपुल लेखिका है। हाल के वर्षों में उन्हें द द हैंडमेड्स टेल नामक दोस्तों इन्होंने एक उपन्यास लिखा है, जिसके लिए इनको ये दिया जा रहा है। अब उपन्यास में क्या है तो उनको अमेरिका सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए लोकतांत्रिक समूह द्वारा महिलाओं को वशीभूत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस शिक्षक पुरस्कार 2020 किसे सम्मानित किया गया है? तो सुश्री सुधा पैनुली को। दोस्तों कारण डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी दिन पर दिया जाता है। वह भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति थे और दोस्तों उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया था। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों कि स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? तो दोस्तों ये दिया गया है Neyveli lignite corporation India limited. दोस्तों यह एक कंपनी है जिसने क्या किया दोस्तों, अपने यहाँ पर स्वच्छता के सारे नियम अपना अप्लाई किए हैं। तो भारत सरकार के Navratna N L C India limited ने स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम के कार्यान्वयन के अंतर्गत मूल्यवान योगदान देने के लिए पुरस्कार जीता है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज 2020 किसने जीता है? तो दोस्तों यह है जापान के हिरोकी मास्तु मत्सुहाशी एवं ताकुमा मियाकी को यह मिला है। तो मिला कितने 25 अगस्त 2020 को जापान के दो छात्रों ने। दोस्तों यह पुरस्कार स्वीडन की राजकुमारी विक्टोरिया द्वारा प्रदान किया जाता है, सॉरी किया गया। और दोस्तों ये 15 से 20 वर्ष के छात्रों के लिए प्रतियोगिता है जिन्होंने स्कूल की परियोजनाएँ विकसित की हैं और परियोजनाएँ बड़ी जल चुनौती को हल कर सकती हैं। गौरतलब यह है कि यह पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ संतानवे से प्रति वर्ष आयोजित किया जा रहा है। चलते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज 2020 किसने जीता है? तो दोस्तों मारिके लुकास रिजवेल्ट ने यह जीता है। तो दोस्तों चलते इनके बारे में जान लेते हैं। तो यह है दोस्तों दोस्तों यह पुरस्कार हर साल किसी भी भाषा के काल्पनिक कथा उपन्यासकारों को दिया जाता है जिसका अनुवाद अंग्रेजी में हुआ हो। डच लेखक मैरीके लुकास रिजने रिजनेबेल्ट ने अपने पहले उपन्यास the the discomfort of evening के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीता है। इसके साथ ही रिजनेवेल्ट उनतीस साल की उम्र में पुरस्कार जीतने वाले जीतने के लिए सबसे कम उम्र के लेखक बन गए हैं। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहले लेखक हैं और सबसे कम उम्र की पहले लेखक बन गए हैं, याद रखना दोस्तों। चलते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Asia college of journalism award से किसने किसे सम्मानित किया गया है? तो वो है दोस्तों नितिन सेठी व शिव सहाय सिंह। याद रखना दोस्तों, नितिन सेठी व शिव सहाय सिंह। तो दोस्तों इनके बारे में जान लेते हैं। भारतीय पत्रकार नितिन सेठी ने एशियन कॉलेज ऑफ जर्नलिज्म द्वारा दिए जाने वाला प्रतिष्ठित खोजी पत्रकारिता पुरस्कार जीता है। उन्होंने जीता है। उन्होंने हफिंगटन पोस्ट इंडिया पर प्रकाशित इलेक्टोरल वंडर्स पर उन्होंने उनके कवरेज और खोजी लेखों के लिए सम्मानित किया गया है। K P Narayan Kumar memorial award for social impact journalism Hindu के शिव सहाय सिंह को प्रदान किया गया है। दोस्तों याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। चलते दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों वो है सत्येंद्र सिंह लोहिया। यह पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाता है दोस्तों, लैंड एडवेंचर, वाटर एडवेंचर और एयर एडवेंचर और लाइफ टाइम अचीवमेंट। पुरस्कार प्राप्त करने वालों को प्रति प्रतिमा प्रमाण पत्र और प्रत्येक को पाँच लाख रुपए की राशि दी जाएगी, दी जाती है दोस्तों। याद रखना, ये भी आपसे पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, मध्य प्रदेश के फेमस अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग तैराक सत्येंद्र सिंह लोहिया को प्रतिष्ठित तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक सम्मान 2020 के लिए चुना गया है दोस्तों, याद रखना। और 2019 को किस किसे चुना गया था दोस्तों? 2019 में गजानंद यादव 2019 में चुना गया था। और ये कौन है दोस्तों? ये वायुसेना के पायलट हैं, भारतीय वायुसेना के। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्कोच गोल्डन अवार्ड 2020 किसने जीता है? तो दोस्तों यह जीता है जनजातीय कार्यालय मंत्रालय ने। तो दोस्तों ये यह क्या है, जनजातीय कार्यालय मंत्रालय? तो इन्होंने ये अवार्ड क्यों जीता दोस्तों, इसके बारे में जान लेते हैं। तो स्कॉच गोल्डन अवार्ड आदिवासी मामलों के मंत्रालय के सक्षम आईटी योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजना के लिए प्रदान किया गया है। यह प्रोजेक्ट डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करने के
पारदर्शिता लाने के साथ साथ सेवाओं के वितरण को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत सरकार की अटूट प्रतिबद्धता की दिशा में एक कदम है। दोस्तों, जनजातीय कार्य मंत्री कौन है? तो वो है अर्जुन मुंडा जी। तो याद रखना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर नेक्स्ट है दोस्तों, गुस्ताव ट्रवे अवार्ड किसे दिया गया है? तो दोस्तों, यह दिया गया है भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नौका आदित्य को। इसके बारे में पढ़ लेते हैं दोस्तों। जुलाई 2020 में भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नौका आदित्य ने इलेक्ट्रॉनिक बोट्स और बोटिंग में उत्कृष्टता के प्रति गुस्ताव गुस्ताव ट्रोब अवार्ड जीता है। इस नौका में शुल्क यात्री सेवा के लिए तैयार की जाने वाली नौकाओं की श्रेणी में विश्व की सबसे अच्छी इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड है, बोर्ड घोषित किया गया है दोस्तों। याद रखना, इसके हर एक पॉइंट याद रखना दोस्तों। दोस्तों, यह नाव केरल राज्य परिवहन जल विभाग की है, परिवहन विभाग की है, जो जनवरी 2017 से अलपुझा जिले में बैकोम, जो कि यह सोनक कांडू मार्ग पर चल रही है, बैमको सोनक कांडू मार्ग पर चल रही है दोस्तों। याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। और इसी के बारे में आगे पढ़ते हैं दोस्तों। यह पुरस्कार फ्रेंचमैन गुस्ताव ट्रोप के सम्मान में इसी वर्ष से शुरू किया गया है। याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी वर्ष से शुरू किया गया है। तो थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। इन्होंने पारंपरिक जीवाश्म ईंधन से हटकर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट पर आधारित गतिशीलता में शानदार काम किया था। वर्ष 1881 में उन्होंने विश्व की पहली आउटबोर्ड मोटर का आविष्कार किया था। यह पुरस्कार ऐसे व्यक्तियों और कंपनियों के लिए है जो आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक नौका का निर्माण और नवाचार करने में लगे हैं। तो दोस्तों याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आपके एग्जाम के लिए, इनको याद रखना दोस्तों। और कमेंट में, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you, thank you for the watch.